जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Zerograin 10 Tablet एक दवा है जिसका इस्तेमाल माइग्रेन की रोकथाम के लिए किया जाता है। हालांकि यह एक अक्यूट हमले का इलाज नहीं कर सकता और यह माइग्रेन की रोकथाम के लिए केवल तब तक काम करेगा जब तक आप इस दवा को लेना जारी रखेंगे। यह दवा मस्तिष्क को आराम देती है, माइग्रेन सिरदर्द को रोकती है। Zerograin 10 Tablet खाने के साथ या बिना खाना खाए भी लिया जा सकता है। हालांकि इसे हर दिन एक तय समय पर लेने की सलाह दी जाती है क्योंकि इससे शरीर में दवा के समान लेवल को बनाए रखने में मदद मिलती है। कोई खुराक न छोड़ें और बेहतर महसूस होने पर भी इलाज का पूरा कोर्स पूरा करें और अगर कोई खुराक छूट गई हो तो याद आते ही उसे ले लें। डॉक्टर द्वारा निर्धारित अवधि तक आपको इस दवा का सेवन जारी रखना चाहिए और अचानक इसे लेना बंद नहीं करना चाहिए। इस दवा के इस्तेमाल से जुड़े साइड इफ़ेक्ट में मांसपेशियों में दर्द, थकान, कब्ज, मिचली आना, इंसोम्निया, नींद आने में कठिनाई और नाक बहना शामिल हैं। यह दवा लेने पर देखे गए कुछ अन्य साइड इफ़ेक्ट भूख बढ़ना, डिप्रेशन, पेट में परेशानी और स्तन में दर्द हैं। इससे इलाज के शुरुआत में नींद आ सकती है, इसलिए गाड़ी और मशीनरी न चलाएं जब तक आप यह नहीं जानते कि यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती है। इससे वजन बढ़ना भी हो सकता है और इसकी रोकथाम करने के लिए आपको स्वस्थ तथा संतुलित आहार लेना चाहिए और नियमित रूप से व्यायाम करना चाहिए। यह दवा आपके मूड में बदलाव ला सकती है और आप असहज महसूस कर सकते सकती हैं, इसलिए व्यवहार की नियमित निगरानी महत्वपूर्ण है। गर्भवती या स्तनपान करने वाली माताओं को इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर से परामर्श करना चाहिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।